हेलो स्टुडेंट लेट्स क्रैक यूपी एसी सी एसी के हिंदी प्लेटफॉर्म पर मैं शंकर जहाप लोगों का श्वागत करता हूं आप अपने का सब्सक्रिप्शन कैसे लें और इस सब्सक्रिप्शन को लेकर आप क्या-क्या बेनिफिट उठा सकते हूं पहले आप मेरे बारे में जानगों तरहे पास आठ वर्सों के टीचिंग एक्सक्रियंस है और मैंने दिल्ली और दिल्ली के बाहर जिसके कई प्रदेश्टेट संस्तान हूं और शहरों में पराया है मैं history और geogra 귀 optional paper सामान अध्यन का section पर आता हूं तो P asked कर मैंने दो बार rend the reader निए है और अर प्छी के मैंने एक बार इंटर्विए और pH कर सकते हैं अब आप अनगाडमी का तेली ग्राम को लिंक आप इसे लेफिट हैं जब आपने का सब्सक्रिप्चन ओर इसके प्रोग्राम के इके डिनौटी सब्सक्रिप्चन लेते हैं तो आपको क्या बेन्फिट मिलता है इसमें आध्येonta के साथ इंगेज होके लिजेतर करें क्लास से संबंदित जो भी डॉर्त होती इसको अधार पर आपको PT और मेंस का दिया जाता इसके माध्यम से आपको अपने preparation को test करने का अवसर मिलता है इसरा आपको एक structure course की प्राप्ति होते जिसके ताथ एक निर्धारिज सभाए में आपको UPSC के PT और मेंस का syllabus कबर करा दिया जाता है और चौंथा आप unlimited access को प्राप्त करते हैं अर्थाता भीर का इसा नहीं बनते देश के सबसे लार्जेस्ट online education platform से जुड़ जाते हैं और देश के टॉप एडुकेटर से मार्क दर्चन लेते हैं तो और अकैडमी के द्वारा चलाएगे मोर्दन 15000 से भी अधिक प्रकार के कोर्से जो UPSC के PT से संबंदित है मेंस और इंटर्व्यू गैडलेन प्रोग्राम से संबंदित है आप उसका benefit उठाते हैं अर्थाता तन अकैडमी के एक सबस्क्रिप्शन से आप को प्राप्त करते हैं के जी इस का दू प्रकार का सब्सक्रिप्शन एक प्लस को और दूसरा आइकॉनिक है तो प्लस कोर्स के बारह मंत का जो सब्सक्रिप्शन है यह 49500 का है और जैदि आप मेरा रिफरल को शंकर वाइटी प्रियों करेंगे तो 10% मिलेगा तब बारह मंत क सब्सक्रिप्शन आपको 44,550 में प्राप्त हो जाता है और जैदि आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन जी इस का लेना चाहते हैं तो जी इस के आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के बारह मंत का जो सब्सक्रिप्शन फिस है यह 79500 रुपया है और जैदि आप मेरा रिफरल को श स्ट्रेज एंड्लिमिटेड़ प्राक्टिस है स्ट्रेक्ट्टर से जूल है प्रेशनल कोच है डेली मेंस को सनांसर राइटिंग स्टेडी प्लानर है और प्रेशनल फ्टबैक के अधार पर आपके तयारी प्राई जाती है त्याती आप ऑप्शनल पेपर का भी अलग से सब् सब्सक्रिप्शन है आप 2750 में प्राप्त कर सकते हैं जैसे कि मैंने यूट्यूब चैनल पर जोग्रफी ऑप्शनल पेपर पराना शुरू किया है तो आज 2.00 में जोग्रफी की क्लास होगी जिसमें हम लोग ऑप्शनल पेपर में आंत्रिक संरचना अर्थात जो कि आंत्रिक संरचना के बारे में हम अध्यन करें हैं तो और अपने तक तीन क्लास लिये हैं तो ओरियंटेशन वीडियो का था एक क्लास हमने लिया टॉपिक का और दूसरा टॉपिक आज होगा जिसमें आप सभी लोग दो बज़े आम अंत्रित हैं पार्टिसिपेट कर सकत हैं और यूपिएसी 2021 के एक्जाम के उसके च्छे मंत बांकी रह गया है उसको ध्यान में रखते हुए अनकैडमी के द्वारा 28 दिसंबर से कई सारे कोर्सेज की शुरुवात की जा रही है जिसमां पार्टिसिपेट कर जकते हैं और इस कोर्सेज की विशेशता है कि प्रलि यो गैडलेन प्रोग्राम भी आपको साथ में मिलेगा साथी 2021 22 23 के लिए प्रोग्राम की शुरुवात की गई है पॉन्डेशन बैच की आप इस पॉन्डेशन बैच में से किसी में भी आप अनकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेकर पार्टिसिपेट कर शकते हैं अनकैडमी के जो अइकश करने वाला यानी बरने वाला है तो आपके मित्रों में से ज़ादी आपको बड़े हुए सब्सक्रिप्शन परेना होगा तो सभी का मुगल काल के जो continue श्रीज चल रहे हैं मुगल काल वीडियो में आप लोगों का मुगल काल के श्रीज में श्वागत है इस बीच में तीन आपको आधुनिक भारत पर श्रीज मिला था जिसमें हमने चाम प्रदायक्ता कुथ्थान और विकास की जो प्रकरियाती भा और आप शबीन उसको देखकर अपना नोट्स बनाया होगा तो मुगल काल में अभी तक हम लोग क्या कभर कर चुके हैं थोड़ा से एक बार चुके बीच में तीन क्लास इस पर जो है सो विराम लग चुका था और विराम लगने का कारण भी एक था कि आप लोगों को एक नया टेस्ट मिल गया एक नई रेसिपी मिल गया अपुनह पुराने रेसिपी पर आपको लेकर आते हैं तो अब तक हम लोगों ने मुगल काल में क्या-क्या कभर कर लिया है वह एक बार देख लेते हैं तब फिर हम आपको आज के टौपिक में लिए चलेंगे तो अभी तक आपकोर मुगल काल का जो प्रश और है उस प्राशासन के बारे में हम लोग पर चुके हैं है यह घभर कर जाता है साज और और अरंजय बज को जब हम लोग कबर कर रहे हैं उस समय भी मैंने बताया था कि एक बर का जो दक्षिन अभियान था उस पर मैंने जिक्र नहीं किया था और मैंने बताया था कि जो मुगलों की दख्षिन नीती है इसको एक पैकेज के रूप में एक अलग टॉपिक के रूप में आपके पास लेकर आएंगे तो आज का जो सेशन होगा या इसी पर अधारित होगा और आज के सेशन का जो नाम होगा मुगलों की दक्षिन नीती, मुगलों की दक्षिन नीती कहेंगे हम लोग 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 मुगलों की दक् तो जहांगिर के समय में मुगलों की दक्कन निती को जानेंगे और अरंगजेब के दक्कन निती के बारे में हम लोग जानेंगे यह ध्यान में कि मुगलों की दक्कन निती पर हम शुरुआत करें उससे पहले क्या करते हैं कि हम लोग एक पॉर्मेटिंग कर लेते हैं कि इस मुगलों की दक्कन निती को हमें तमजना किसकी सीज में हैं मुगलों की दक्कन पॉलिसी मुगलों की दक्कन निती तो इसमें हम लोग देखेंगे सबसे पहले कि मुगलों की जो दक्कन निती थी तो उस समय जब अकबर के दक्कन निती की सुरुआती तो उस समय की बात है तो उस समय दक्कन की इस्थिती क्या थी यह हमें देखना पहले यह देखेंगे फिर क्या उत्तर और दक्षिन के बीच कोई संचार शाधन उत्तर और दक्षिन के बीच जो परिस्थितियां चे उत्तर दक्षिन चंपर्क क्या था कैसा था संपर्क के उपर हम लोग चर्चा करेंगे फिर हम लोग देखेंगे कि अकबर की जो दक्कन की नीती शुरू होती है अकबर की दक्कन की नीती का उद्येस और उसकी प्रिष्ट भूमी क्या थी अकबर की दक्कन नीती का उद्येस एंड इसकी प्रिष्ट भूमी कैसी थी किस तरीके से ये नीती शुरू होती है और फिर इसके बाद हम लोग देखेंगे अकबर के बाद जो जहांगेर के समय में दक्कन की नीती किया रहती है क्या प्रिष्ट भूमी होती है और फिर बाद में हम लोग निश्कर्ष निकालेंगे और निश्कर्ष में कई सारे प्रश्ण होंगे कि कई बार यह प्रश्ण पूछा जाता है कि जिस तरीके से इस्पेन के फोरे ने निपोलियन का पतन कर दिया ठीक उसी तरीके से दक्कन के अलसर ने और अंजेव का पतन कर दिया मुगलों क की निती की शुरुवात होती है उस समय दक्कन की क्या इस्थिति थी और किस तरीके से वहां पर था तो चलते हैं सबसे पहले दक्कन की इस्थिति यानि अकबर की समय में अकबर के समय से मुगल की दक्कन की निती की शुरुवात होती है तो एक हेडिंग आप लोग बनाएंग अकबर के समय अकबर के समय दक्कन की इस्थिती क्या थी जदी आप समझ जाएंगे तो फिर तासक विशेष की पॉलिसी को समझने में कोई खास परिशानी नहीं होगी कोई खास दिक्कत आपको नहीं होगी तो अकबर के समय में जो दक्कन में क्या था कि इस समय दक्कन में जो प्रमुख राज थे इस समय पहल आप उसको समझ ले इस समय दक्कन के जो राज थे वो कौन-कौन राज थे वो आप जहां से देखे इस समय दक्कन में एक मुगलों की सीमा से लगा हुआ जो राज था वो राज्य प्रमुक्रूपशेत determ और यहां पर एक ऑंद नगर का राज्य अर्पिर यहीं पर एक civil कंडा का राज्य और या इresser लें कि जब तक अहमाद नगर के द्वारां औरर बीजापूर के द्वाराण यहां पर एक ब्रार का भी राज था और यहां पर क्या था वीडर का क्या्यां राज हो जाएगा इसमें से जह पांच राज Immediately के सबस्साइब में आप बहमानी के बार में परा है उसी के खंडरों पर निर्मित वेराज से तो अहमद नगर में जो बंस चलता था उसको हम लोग कहते थे यहां पर निजाम साही बंस कहते थे निजाम साही बंस यहां पर होता था यह कभी कभी मैच करने के लिए पीजापूर में जो बंस होता था उ लिए गुलकुंडा के सासकों में पुली कुटुब साय आल बरार में जो होता था इमाद icons होता था इस तरीके से यहां यहां पर होते दे आगे चल कर बरार और विदर जीत विये जाते हैं केबल, चार राजियें बस्तिय अक्बर के समय में खांदेस होता है अहमद नगर होता है बीजापूर होता है गुलकुंडा होता है यह ज़्यान में रखने की जरूरत है अब इन धककन के राज्य थे कि सबसे पहले आप देखें कि इन दकनी राजियों में दो राजियों सबसे पहले चलें कि जो बीजापूर है और जो अहमदनगर है इन दोने राजियों के बीच तीन छेत्रों पर अधिकार को लेकर शंगर चल रहा था तीन छेत्रों पर अधिकार को लेकर कौनकर सशंगर चल रहा था तो बीजापूर के और अहमदनगर के बीच एक बीदर पर अधिकार को लेकर शंगर चल रहा था दूसरा जो 16 अपूर का 136 है महरास्त का तोलापूर के तटिये च्छेतर पर अधिकार करने को लेकर संघर्ष और तीसरा जो सम्रिद्ध और उत्पादक कोंकन तटिये च्छेतर था इस कोंकन तटिये च्छेतर पर अधिकार करने को लेकर संघर्ष चल रहा था तो बीजापूर और अहमदनगर के बीच इदर के झाइदर पर घंघर चल रहा था अधिकार करने को लेकर घंघर चल रहा था और जहल θα कि बात है कि जो अहमदंगर था एक तरीके से वह चाहता था की दकशिन भारत की शरवत्च्ष tv इसक्ति बनना चांब नगर शर वच शक्ति बनना चाहता था इसन Christianity ना केवल इसका विजापूर्शे शंगर्स हो रहा था बलकि गुलकुंडा से भी शंगर्स हो रहा था वह आगे आपको बताएंगे सभी राज आपस मिला रहते लेकिन यहां पर यह समझना है कि जो अहमद नगर था यह अहमद नगर रिखता था कि वह दचिन भारत की कर देते हैं तब आप समझेंगे इस मांसे दर पर आप इसको बड़ी अच्छे ढंग से समझ सकने हैं यह कोंकन तट का एरिया हो जाएगा इस कोंकन तट पर भी जो था यह अधिकार चाहते थे और कोंकन की जो सिमा थी वह गुजरात के सासक के राजी से मिलती थी यहां पर गुजरात का राजी था तो अहमद नगर के कोंकन तट पर अवधिकार करने के कारण क्या था कि जो गुजरात का सासक था वह भी इसका विरोध कर रहा था इसका अर्थ यह है कि उत्तर के जो राजी थे वो भी दक्षिन की राजनिती में रूची ले रहे थे और उत्तर और परदक्षिन पूरी तरीके से अलग नहीं था यह ध्यान में रखने की जरूरत है तो एक परिस्तिति यह थी पूसरी परिस्तिति यहां पर क्या थी कि जो बीजापूर्आ और गोलकुंडा है तो बीजापूर और गोलकुंडा के बीच भी क्या था संघर्ष है चल रहा था और बीजापूर और Golkunda के बीच जो संघर्ष चल रहा था या वेसी कली महारास्तよね का चेत्र थो सामरिक दुरिष्टि कोन से महत्वपूर्ण शेतर था नाल दुर्ग के साम्रिक अस्थल पर अधिकार को लेकर जो है तो बीजापूर और गुलकुंडा भी आपस में जगर रहे थे किसरा तौथा पॉइंट यह धियान में रखना है कि पंद्रह सो बहत्तर में से लेकर 1547 के बीच क्या क्या जाता है कि अकबर के दौरह दू बार गुजरात का भियान क्या जाता है चुआंकि गुजरात प्राक्रमन कर लेने के बाद मुगल नजनीती से बचे नहीं रह सकते थे उसका आगे हम और जिक्र करेंगे लेकिन इस समय क्या होता है कि गुजरात gai के बाद अकबर को क्या होता है कि पुर्वी भारत की और ध्यान देना पड़ता है कि इसी समय क्या होता है कि इसके आगे बिहार और बंगाल समय विद्रो हो जाता है फिर और उरिशा के मूर्चे पर उलज जाता है और जब इधर की इस्तिती घुघलों के दोरा यनि अकबर के दोरा संभाली जाती है तब तक क्या होता है कि उत्तर पस्षिम सिमान सितर पर अकबर को ध्यान देना परता है क्योंकि उत्तर पस्षिम सिमान सितर में जो लाहोर का इस्थिती था वो जो उजबेग सासक थे वो थोरा सा अग्रेशिव हो रहते अक्रामत बिती अपना रहते अकबर उसके बाद चला जाता उतर पश्चमी सेमा प्रांथ और फिर कई सालों तक यानि कि लगभग 1597 तक अकबर लाहोर में ही रहता है राजधानी बनाके जब तक कि उजबेग सासक के मृत्यू नहीं हो जाती है इसलिए क्या है कि इस समय गुजरात विजय के बाब जूद भी अकबर जो है सो दच 190 तक दक्कन पर कोई ध्यान नहीं जाता है दिया जाता है जो कि उसका रीजन यहीं था कि कुछ समय के लिए वो पुर्वी भारत विहार बंगाल में उलजता है और उसके बाद उतर पस्चमी सीमा मूर्चे पर काफी लंबे समय तक फसे रहता है इस बीच में यानि कि 1572 शे अहमद नगर विजापूर और गोलकुंडा ने एक विस्तारवादी निती अपना लिया था कि दक्कन के जो छोटे छोटे राज यह ते और विजह नगर समराज के खंडरों पर जो छोटे छोटे पल रहे थे उन सभी एडिया को इन तिन राज्यों ने रौंद डाला और अ यह था पांचमा पुइंट काया था कि इस समय जो दक्कन की स्थिति की की महत्तपूर्ण बात क्या हो रहे थी कि दक्कन की जो इस्थिति थी उस मामले में अब मराथों की मिका नरत म्रेंट रहे था देंगे युद्ध में प्रवीब थे च्यापामार जिसको आप गुरिल्ला युद्ध में प्रवीब हृ était डुसरा यह दक्कन के भौगोलिक परिस्थितियों से परिशित थे खासकर जो महराठवारा प्रदेशा तो दक्कन के भौगोलिक परिस्थितियों से विशेच अफगत थे और इसलिए दक्कन के तिनों ही राज्ये जो अहमद तोगल कुन्दा था इन तीनों राज्यों में जो शोड़ अतर चुर्ठा मारीशे से इतां त्रम्यूं जो धुट्राइगर इनके तीनों राज्यों को अपने सेना में सामिल करना शुरू कर दिया था और इसका सबसे प्रबल पोशक जो था विजापूर का सासक जो इब्राहिम आदिल साह था विजापूर का सासक इब्राहिम आदिल साह इस निती का सबसे बरा पोशक था इब्राहिम आदिल चाह इस निती का सबसे बरा पोश सकता तो दक्कन के मामलों में क्या हो रहा था कि मराठों का महतोबर रहा था और मराठा जो घुर्षबार बारगीर शैनिक होते थे वो विजापूर अहमद नगर गुलकुंडा तीनों राजियों में कई मुख्य पदों पर और इस समय कई सारे परिवार जिसमें मैंने बताया का आप नाम याद रखेंगे जो निंबालकर परिवार था उसका महतोबर रहा था जो मोरे परिवार थे उसका महतोबर रहा था जो सिरके परिवार थे मराठा के अंतरगत उसका महतोबर रहा था जो घोर परे परिवार थे उसका महतवर रहा था और शभी का मराठा वारगीरों का नियुक्ति होना शुरू हो चुका था यानि कि मराठों की भूमिका जह है वो काफी पर रही थी पांचमा शठा पॉइंट किया था कि जिस तरीके से उत्तर भारत में आपने देखा सल्तनत के काल में कि सुल्तान की मृत्यों के बाद अमीरबर्ग और अपने प्रभाव का सुल्तान बनाने के लिए शंगर सरत रहते थे कि किसी तरह से दत्कन में भी क्या था कि राजनितिक गुटबंदी अपने चरम पर थे कि जब भी किसी सासक की मृत्यों होती थे तो सासक की मृत्यों के बाद उसके दरबार में रहने बाले जो अमीरबर्ग थे वह अपने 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 प्रभाव के सासक को बनाए रखने बनाने के लिए संघरसरत रहते थे तो यहां पर दकन भारत में क्या था खासकर दो अमीरबर्ग की गुरुप थे एक था जिसम्रुका गुरुप और दूसरा जो गुरुप था उसको हम लों कहते हैं नवा गंतुकों का गुरुप था दक्नियों का गुरुप और नवा गंतुकों का गुरुप था यह जो नवा गंतुक थे इसमें बेसिकली अफ्रीकियों का यह गुरुप था अफ्रीकी जो आये थे भारत और पलस जो गरीबों का गुरुप था यह अमीर बर्ग का नाम था क अब दूसरा क्या था कि दक्षिन भारत को थे और दक्षिन भारत के जो थे साथ-साथ इसमें एक और था डक्षिन गुरूप में जिसको हम लोग कहते हैं हबसी इसमें सामिल थे और हबसी जो थे वो बेसिकली कौन थे अब सीनिया का रहने वाला जो मुशलमान था जो भारत आये थे अब सीनिया मूलके और जो अफ्रीकी मूलके थे वो इसमें सामिल थे और दकनियों में तो और साथ-साथ यहां पर एक क्या था कि दकनी प्लश मुख अमीर बर्गों का गुट था एक हो जाएगा दकनी अमीर बर्ग का गुट पहला एक दूसरा हो जाएगा नवागांतुक अमीर बर्ग का गुट और तीसरा हो जाएगा अफगान अमीर बर्ग का गुट तो जो नवागांतुक अमीर बर्ग थे उसमें अफरीकी और गरी इन्याई कंट्री से आये हुए थे उसके रहने वाले थे और तीसरा जो था वो अफगानूं का ग्रुप था तो कभी कभी सासक की मृत्य होती थी खासकर अहमद नगर में यह हमें देखने को मिलता है यह सभी अमीर बर्ग जो थे अपने अपने प्रभाब वाले शासक बनाने के लिए बैचायन हो उत्ते थे और जाहिर सी बात है कि इसके कारण क्या हुआ था कि इस गुटबंदी के कारण कभी-कमी अमीर बर्ग में कभी-कभी क्या अक्सर फुनी शंगर्ष होता था और फुनी शंगर्ष क्यों होता था कि अपने प्रभाब का सासक बनाने के लिए पुनी शंगर्ष होा करता था इस तरीके से जो दखकन था न वह एक ड़दक्ता हुआ अगनी कुन्ड की स्थिती में था इस समय क्या था शौलमी शतावदी चुछ और नई तक्त्व उभर कराय थे शोलमी शतावदी में क्या था कि जिस समय भारत में मुगल शामराज की अस्थापना हुई थी और उसी समय क्या हुआ था कि इरान में वेसिकली क्या हुआ था कि इरान में सफावी सामराज का उदय हुआ था सफावी शामराजी का उदय हुआ था और शफावी लोग जो थे वो वेसिकली किया थे कि सफावी लोग धार्मिक दृष्टि कोन से सिया मत को मानने वाले थे सिया मत को मानने वाले थे सफावी सामराजी से पहले और यहां पर आप ध्यांज देखे कि सफावी जो थे यह सिया मत को मानने वाले थे मुगल शासक जो थे यह वेसिकली सुन्नी मत को मानने वाले थे और दक्कन में भी क्या था कि दक्कन में भी क्या होगा ता आप ध्यांज देखे इरान में सफावी सामराज का उदाय होता हो और शफावी जो थे यह सिया मत को मानने वाले थे तो सिया मत को क्या था कि काफी लंबे समय तक इनको दवा कर रखा गया था कि इनके द्वारत उजबेग सासकों के द्वारत उससे पहले क्योंकि इनके जो कोई मत के मानने वाले थे कोई प्रमुख आजबंस नहीं आया था जो सिया मत को काफी अधिक बढ़ा चड़ा कर ले जाता तो सिया मत के मानने वालों को काफी दवा कर रखा गया था लेकिन जब इरान में सफवी समराजी का होता है तो सियामत का यह समर्थक था और शियामत के लोगों ने क्या क्या कि अन्य लोगों पर खुलकर अत्याचार करना शुरू कर दिया इरान में खुलकर सियामत के लोगों ने अन्यमत वालों पर फुलकर अत्याचार करना शुरू कर दिया यानि कि एक तरीके से यहाँ पर भी आप कह सकते हैं कि धार्मिक उनवाद अपने चरम पर था फुलकर अत्याचार करना शुरू कर दिया और इस अत्याचार के कारण क्या हुआ कि इरान से क कई मुशलमानों के गुट भारत भी आए कई मुसलमानों के गुट भारत भी भाग कर आए और ना केवल भारत भाग कर आए बलकि इन में से कई सारे गुट जो भारत भाग कर आए ये दक्षिन राज्य की ओर चलेगे और दक्षिन राज्य की ओर गए तो दक्षिन राज्य की गोलकुंडा सभी राजियों में जाकर इन्हों ने आस्रे ले लिया और खास कर दच्छिन भारत का एक राज जिसको गोलकुंडा कहते हैं जैसे मैंने पहले भी बताया गोलकुंडा ने क्या क्या इरानी सासक के प्रभाव से अपना राजधर्म सिया धर्म घोसित कर लिया जब ये इरानी जो सफावी समराजित थे इनके अत्याचार के कारण जब वहां से कई सारे अमीर वर कई सारे परिवार भाग कराते हैं तो वह भारत के विभिन भागों में चले जाते हैं और दच्छिन भारत में भाग कर विभिन राजियों में जाते हैं और वहां पर भी वह महत्पुर्न भूमिका निभाते हैं और खासकर गुलकुंडा के सासक के द्वारा क्या क्या जाता है सियाधर्म घुशित कर लिया जाता है ना केवल सियाधर्म घुशित कर लिया जाता है बलकि गुलकुन्डा के सासक के द्वारा अपने खुत्बा में इरान के सासक का नाम सामिल कर लिया जाता है तो इस तरीके से क्या हुआ था कि इनके आने से दककन में जो था एक तरीके से जो खूनी शंघर्ष चल रहा था वो पूनी शंगर्स कभी-कभी धार्मिक रूप लेकर और महत्तपुर्ण रूप से उभर कर सामने आना शुरू हो चुका था तो सात्मा पॉइंट यानि कि इसने भी दक्कन में एक महत्तपुर्ण रोल प्ले करना शुरू कर दिया था ये ध्यान में रखेंगे पिर आठमी परिस्तिती क्या थी इस समय ये भी आप जान लिजिए कि इस समय क्या था कि जब उत्तर भारत में अकवर का सासन था और दक्कन वी इस समय थी इस समय क्या था कि एक तरीके से कहेंगे कि महदवी विचारों का उदय होने वाला था महदवी विचारों का उदय हुआ था महदवी विचारों का उदय है और इस महदवी विचारों का उदय है इसने भी दक्कन की राजनिती और धार्मिक परिस्तिती को प्रभावित किया था ना केबल दक्कन पल की पूरे विश्व में इसमें क्या था महदवी के आनेशे विचारों का उदय और इसने क्या क्या था कि महदवी विचारों के उदय ने दक्कन की परिस्थिती को और बिगार दिया था दक्कन की परिस्थिती को यहां की जो इस्थिती दक्कन की परिस्थ प्रिस्थिती को काफी बिगार दिया इसको काफी धार्मिक रूप समझे अखिर महदबी विचार होता क्या है और महदबी किसे कहते हैं तो इसलाम में यह मानिता है कि प्रत्येक सदी में प्रत्येक सदी में पैगंबर मुहम्मद के परिवारशे एक व्यक्ति आता है प्रत्येक सदी में पैगंबर मानिता है कि प्रत्येक सदी में पैगंबर के परिवारशे एक व्यक्ति आता है एक व्यक्ति आता है जो धर्म की विजय को अस्थापित करता है, जो धर्म की विजय को अस्थापित करता है, जो धर्म की विजय को अस्थापित करता है, और ऐसा करने वाला जो व्यक्ति होता है, जो धर्म की विजय को अस्थापित करने के लिए आता है, वही क्या कहलाता है? महदी कहलाता है तो इस समय भी क्याता है कि इसलाम में लगभग पूरे विश्व में यह मानिता थे कि महदी का उदाय होगा महदवी विचार इसी को कहते हैं कि जो धर्म के विचार शे प्रेडित है इनकी यही मानिता है कि प्रतेक सदी में पैगंबर के परिवार से एक व्यक्ति आता है जो इसलाम के धर्म और इसलाम की विजय पताका को फहराता है वो शमय आ चुका था इनकी मानिता के अनुशार जाहर शी बाता है कि जड़ इस तरीकत एक नया जोस इनके अंतरगत सभी छित्रों में आ चुका था और इसी समय क्या हुआ था कि भारत में भी एक व्यक्ति जिसका जन्म जानपूर में हुआ था पंदरहमी सताबदी में उसका नाम था सैयद मुहम्मद जिसका जन्म जानपूर में हुआ था और उसका नाम था सैयद मुहम्मद इस सैयद मुहम्मद नामक व्यक्ति ने किया किया था अपने आपको महदी घोसित कर दिया था और इसने पूरा उत्तर भारत से लेकर दक्षिन भारत की यात्रा के थे जाहर शिबात है कि इस महदी के विचारों के उदे से जो परंपरागत और रुधिवादी तब्के के लोग थे और उश्चे में तो आफ आधुनिक बिचारधारा वाले लोगों की कलपना कर भी नहीं सकते हैं सोलमी शताबदी में तो जो परंपरागत रूढिवादी मुशल्मान थे वो इस विचारों से काफी प्रेरित थे और इसने क्या किया था कि दक्कन की परिस्थितियों को काफी विगार कर रख दिया था और जो एक तरीके से आप कहेंगे धर्म के नाम पर शंगर्स आये दिन प्राया होते रहते थ इसलिए मैंने आपको कहा था कि दक्कन जो था एक अगनी कुंड की स्थितिय बन चुका था एक धधकता हुआ आग का गोला बन चुका था इंद्राजनितिक और धार्मिक परिस्थितियों के कारण और आठमा पॉइंट आपको याद रखने की जरूर क्या है कि आठमा पॉ इस पुर्तगाली का जो बढ़ता प्रभाव था इसके प्रभाव को भी सिमीत करने के लिए अकबर ने दक्कन की निती की सुरुआत की थी यानि कि पुर्तगाली भी दचिन भारत में क्या थे एक महतवपून रोल प्ले करना शुरू कर दिये थे और इनके बारे में तो मैं भी जमें हुए थे तो जब भी कोई व्यक्ति हज करने के लिए जाता था तो पुर्तगाली उनको लूट लेते थे या हज यात्रियों को जो थो वो काफ़ी परिशान कर देते साही परिवार के बात को थो छोड़ देजिए जो साही अकबर ने जो दक्कन की और एक ध्यान दिया था उसका एक कारण यह भी होगा वह पुर्तगालियों की सक्ति को सिमित करना चाहता था चौकि वह शाही परिवार के लोगों को परिशान कर रहा था हज यात्री को परिशान कर रहा था और इस दृष्टिकों से इसने दक्कन की और ध्यान देना शुरू किया तो यह आठ पॉइंट मैंने आपको बताया कि किस तरीके से दक्कन की परिस्थितियां थी और इसी परिस्थिति में आपको यह याद है आप समझ गये हैं आप समझ लिजे कि इसी परिस्थिति में अकबर को दक्कन का अभियान करना या दक्क उठाना होगा वह आपको ध्यान में रखने की जरूरत है लेकिन इसके साथ ही एक और शेक्षन जो मैंने फॉर्मेटिंग जब करना शुरू किया था आपको बताया था उस फॉर्मेटिंग पर हम चलते हैं जदि वह पेज होगा तो आपको दिखाएंगे उसमें उत्तर और द दक्षिन के बीच संपर्क सेतु उत्तर और दक्षिन के बीच संपर्क सेतु और ये भी आपको मुगलों के दक्कन निती और खासकर अकबर के दक्कन निती को समझने में मददगार शाबित होगा काफी अहम पॉइंट है तो उत्तर और दक्कन के बीच जो संपर्क सेतु थ उसको समझने के लिए आप यहां पर एक परवत माला है जिसको परवत कहते हैं यह इसके उत्तर का एरिया है उत्तरी भारत का एरिया हो जाएगा उत्तर के दखन के रूप में भी हम लोग जनते हैं सबसे पहला और यह कौन सा मांटेंडिन्स का एरिया हो जाएगा इसको हम लोग कहते हैं कुछ पर्वत कहते हैं कि बिन परवत का एरिया है तो सबसे पहले आप जान लिजिए कि हलांकी पहला यहां पर यह याद रखना है कि हलांकी यह जो बिंज परवत है उत्तर और दक्षिन के बीच विभाजक रही है बिंज परवत जो है वो क्या है उत्तर और दक्षिन के बीच विभागत है लेकिन यह परवत ऐसा नहीं है जिसको हम लोग अलंग है परवत कहेंगे जो लांगने योग्य नहीं है या जो पार करने योग्य नहीं है जो अलंग है नहीं है ऐसा ये परवत नहीं था जदी पूरे इतिहास को ध्रान से देखेंगे तो सबसे पहले आप देखेंगे कि उत्तर भारत के साथ सक शमुद्र गुप्त के द्वारा भी समुद्र गुप्त उत्तर भारत के सासक समुद्र गुप्त के द्वारा विंद्य परवत को पार किया गया था ये ध्यान मुरेखेंगे फिर मद्यकाल में सबसे पहले जो है आप देखेंगे अलावदीन खिलजी के द्वारा बिंद्य परवत को पार किया जाता है और मद्धिकाल में जो है अलावदीन खिलजी के बाद जो है तो कई सारे आप कहेंगे एक तरीके से जो साधू होते थे, जो संत होते थे, जो महात्मा होते थे, जो यात्री होते थे, वो कई सारे ऐसे लोग थे जो उत्तर और दक्षिन की यात्रा बराबर करते रहते थे तो पहला पॉइंट तो यहीं याद रखना है कि जो बिंद परवत माला था वो उत्तर और दक्षिन के बीच विभाजक जरूर है लेकिन वह ऐसा अलंगनिय विभाजक नहीं था जिसे पार नहीं किया जा सकता था समुद्र गुप्त ने भी इसको पार किया था और उसने पल्लव तक के छेतर पर आकरमन किया था अलावदिन खिलजी ने इसको पार किया था फिर शादू शंत महात्मा यात्री कई ऐसे थे जिसने इसके कारण क्या हुआ था कि उत्तर और दच्षिन के बीच संपर्क के साधन बर गये थे उसरा तुगलक सासकों के समय जो प्रयास किये गये थे खासकर तुगलक सासकों के द्वारा क्या हुआ था कि जो राजधानी परिवर्तन के प्रयास किये गये थे मुहमद बिन तुगलक के द्वारा दौलतावाद या देवगिरी इस राजधानी परिवर्तन के कारण भी क्या हुआ था कि उत्तर और दक्षिन के बीच संपर्क शाधन बर गया था उत्तर इसके कारण क्योंकि उसने राजमार्ग बनाय थे जंगलों को साफ करवाया था ताकि दिल्ली से लोग दौलतावाद जा सके इसके कारण भी क्या था कि उत्तर और दक्षिन के जो ब और तीसरा पॉइंट यहां पर ध्यान में यह भी रखने की जरूरत है कि जब दिल्ली सल्तनत का पतन होता है तो दिल्ली सल्तनत के पतन के बाद कई सारे जो कभी होते हैं जो लेखक होते हैं जो यात्री होते हैं और कई सारे समान्य लोग भी रोजगार की खोज में दक्कन की और आ जाते हैं इसके कारण भी क्या था कि उत्तर और दक्षिन के बीच काफी संपर्ख पढ़ चुका था यह कभी भी नहीं समझना है कि इतिहास के किसी भी सवह में उत् दूरियां जरूर थी लेकिन उस भॉगोलिक दूरी को और जो भॉगोलिक दूरियों को बनाने वाला चीज़ था जो विंद पर बता वह भी कोई ऐसा नहीं था जिसको पार नहीं किया जा सकता था जो मैंने आपको बताया और चौथा और सबसे महत्वपूर्ण बात किया था जो आपको ध्यान में रखने की जरूरत है जो संपर्क शेतू में जो मैंने आपको बताया उसमें सबसे महत्वपूर्ण बात जो आपको ध्यान में रखने की जरूरत है वह यह है चौथा पॉइंट कि इसको भी आप मांचितर के थुरू समझेंगे तो जादे समझ में मालवा का राजी था जो नर्मदा और तापती वेसिन का राजी था मालवा और मालवा का सीधा जो संपर्क था यह अहमद और यहां पर यह जो एरिया होता था मालवा के राजी की सीमा से लगते हुए यह एरिया था यहां पर गुजरात राजी का और इधर उरिशा का राजी था जहां पर आपने विजयनगर के समय पर आप गजपती सासक होते थे तो उरिशा का राजी था यहां पर गजपती सासक ह तो यहां पर यह ध्यान मे रहना है कि घुजरात के सासक, मालवा के सासक और उरिषा के सासक यह तीन पहले भी दक्षिन की राजनिती से जुरे रहें गुजरात भी जुरा रहा है मालवा भी जुरा रहा है उरिशा भी जुरा रहा है ये तीनों दक्षिन की राजनिती से जुरा रहा है और जब अकबर के द्वारा 1561,62 में मालवा को जीत लिया जाता है 1572 में गुजरात को जीत और मान सिंग की द्वारा जीत लिया जाता है जरूर था कि अब अकबर दच्छिन भारत की राजनिती में प्रवेश किये बिना रह नहीं सकता था इसलिए चुकि पहले भी ये राज दच्छिन की राजनिती में रूची लेते रहें गुजरात जैसे मैंने अभी भी आपको ब अभी जो है यहां पर प्रत्यक संपर्ख था उरीशा के भी सासर के पहले शंपर्ख था तो इसके कारण किया था कि अब मुगल दच्कन की राजनिती से अलग नहीं नहीं रह सकते थे क्योंकि गुजरात कुनों ने जीत चुकी लिया था मालवा को जीत लिया था उरिशा को जीत लिया था जाहिर सी बात है कि जिन राजियों का पहले से भी दक्कन की राजनिती में रूची रही है आपने उन राजियों की विजय कर ली है तो फिर आप दक्कन संपर्क शेतु बताया और ये जो तीन राजियों की विजाय के बाद जो मुगलों की स्थिती थी उसकी तहत या उसी प्रिष्ट भूमे में आपको दक्कन की मुगलों की दक्कन की और अकबर की दक्कन की निती को आपको समझना है तो सबसे पहले अब आपको हम लिए चलते हैं कि अकबर की जो दक्कन की निती है यहां तक जब आप समझ गए हैं तो अकबर की दक्कन की निती को आप समझ ए और कैसे क्या है किस तरीके सी ये चीजी आगे भरती है तो सबसे पहले एक हेटिंग बनाएंगे अकबर की दक्कन नीती या डेकन पॉलिसी दक्कन नीती तो अकबर की जो दक्कन नीती थी सबसे पहले इस नीती का उद्येश क्या था एक ये जान लेते हैं इस नीती का उद्येश क्या था पहला point दूसरा जो निती का उद्जेश था और क्या प्रयास करता है अकबर क्या प्रयास करता है उसको इस प्रयास को आप दो सरेनियों में रख सकते हैं के द्वारा क्या होता है कि एक कूट नितिक प्रयास भी किया जाता है और दूसरा अकबर के द्वारा कि जो कहते हैं युद्ध निति का भी सहरा लिया जाता है और फिर लास्ट में हम लोग देखेंगे कि अकबर के समय में कुल मिलाकर उपलबदी क्या रहती है धक्कन के नीती की वो हम लोग देखेंगे कि कुल मिलाकर उपलबदी क्या रहती है क्योंकि जो उपलबदी अक्बर कायं करेगा जैसी परिस्थेतियां रहेगी उसी प्रिष्ट भूमी में जहागिर को काम करना होगा तो आप उसको समج पाएंगे जहागिर की नितियुक्व उसी प्रिष्ट भूमी में क्या होगा जहांगिर को भी काम करना होगा तो उसको समझने के लिए जहांगिर को काम करना होगा जाहर सी बात है कि इस तरह की स्थिति को समझने के लिए एक समग्र विश्लेशन की जरूरत है तो सबसे पहले अकबर के दक्कन नीती का क्या उद्येश्ता तो सबसे पहला पॉइंट का आप यह जान लिए कि चुकि अकबर जो था पूरे भारत पर प्रभुता का दावा करता था तो पूरे भारत पर प्रभुता का दावा करता था यह आप ध्यान से रखेंगे एक दूसरा अब पूरे भारत पर प्रभुता का आप दावा करेंगे तो इसका जायर सी बात है कि सामराजी के एक ही छतर में पूरे दच्छिन को भी आ जाना चाहिए एक दूसरा क्या थ सकता यह तो आप जानते ही हैं और शामराजवादी शासक होने के नाते क्या था कि सामराज विस्तार और शामराज की शुरक्षा उसकी उद्धेस होती थे तो जिस समय अकबर धक्कन की और कदम उठाता है वो लगभग 1591 समय है ठीक पर 1591 में जो अकबर दक्कन की और कदम कुठाता है तो इस समय अकबर की द्वारा क्या क्या जाता है कि उत्तर भारत पूरी तरीके से अकबर जीत चुका था उत्तर भारत को पूरी तरीके से क्या क्या जा चुका था उत्तर भारत जीत चुका था कस्मीर से लेके बिंद तक उत्तर भारत जी चुका था पुर्वुत्तर में भी लगभग मांसिंग और पांसिंग के द्वारा असम तक के चित्रों पर अधिकार कर लिया पुर्वुत्तर में भी जीत चुके थे पस्चिमुत्तर शिमा प्रांत में भी अकबर ने एक बैग्या बैग्यानिक शीमा को प्राप्त कर लिया था पस्चिमुत्तर में एक बैग्यानिक शीमा अकबर प्राप्त कर चुका है एक बैग्यानिक यहीं छेतर बचता है और वह छेतर कौन सा बचा था एक खेतर भचा और अपज भारत जिधर अक्वडर aकवल कदम उठा रहा था उस्वराजि पद और संब्राजी पादी प्रविटी का सप्ध़ा हैं और सम्राज की एक पूरे भारत को एक छत्र में लाना चाहता था, इसको आप अकबर के एकिकरन के निती के तहट समझ ये, शामराजवादी सासक तो वो था ही, लेकिन साती अकबर के द्वारा जो शंपुर्न भारत को एकिकरन के दिशा में प्रयास किये जा रहे थे, उस एकिकरन के तहट भी जरूरी था, कि द समर्थक था, सिमीत विस्तार का समर्थक, सिमीत विस्तार का समर्थक था, एक ये, सिमीत विस्तार का समर्थक था, और चोथा पॉइंट के जिस तरीके से अकबर ने पस्चिमुत्तर में एक बैग्यानिक सिमा की प्रयास किया था, ठीक उसी तरीके से वो दक्षिन में भी अ ग्यानिक सिमा हमें मिल जाये वैग्यानिक सिमा प्राप्ति होजाये यह अकुर चाहता था प्राप्ती हो जाये उस सबसे पहला जो कौएंट है पुरे देश पर प्रवुट का दाव़ा करता था इस द्रिष्टि कौनसे भी डक्षिन orieन जारूरी थाच सोच्थ अब दक्षिन को मुगलों के धीन आना था क्योंकि अकवर उत्तर भारत पुरा जीत चुकाथ पुर्व oni और अब अव्यान का आदर करना चाहता और और तो इसका भी अव्यान का अभी तकाल क्या था शमीत विस्तार का उद्येश था वो पूरे दक्षिन को अभी मुगल में मिलाने का समर्थक नहीं था और चौथा इस तरीके से उसने पस्षिम में एक बैग्यानिक डक्षिन में भी वेक बैग्यानिक शिमा की प्राप्ती करना चाहता था और पांचमा पॉइंट जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि अब चुकि अब जो पीछले मैप में आपको दिखाया था कि इस समय तक आते आते कि अकपर के द्वारा फुजरात को जीत लिया गया था उसरा इस समय तक अक्बर के द्वारा उडिशा को जीत लिया गया था और यह तीनों राज्य आइसे राज्य थे जो डक्कन की राजनिती में प्रारंब से ही रूची रखते थे दक्कन की राजनिती में प्रारंब से रूची रखते थे जो राज ये प्रारंब से दक्कन की राजनिती में रूची रखते थे और आपने उस राजी को जीत लिया है तो जाहर सी बात है कि अब आप दक्कन की राजनिती से अलग नहीं रह सकते उसमें आपको उलजना ही है उसमें आपको प्रवेश करना ही है और किस इस्तिति में अकबर प्रवेश करता है तो आट पॉइंट आपको बताया था पूर्तगाली की क्या इस्तिति की वो हद जाने वाले यात्रियों को सता थे तो इसी प्रिष्ट भूमी में अकबर के दक्कन की निती को शमजना है तो उद्येश क्या था ये आप समझ गए अब जाहिरशी बात है कि इसके दिसा में अकबर के द्वारा क्या प्रयास किया जाता है तो सबसे पहले अकबर क्या करता है कूट नितिक प्रयास करता है और कूट नितिक प्रयास के बाद उसके द्वारा युद्ध नितिका भी सहारा लिया जाता है तो अगले पेज में हम आपको लिये चलते हैं सबसे पहले देखते हैं कि अकबर के द्वारा जो कूट नितिक प्रयास किये जाते हैं वो सबसे पहले अकबर एक हेडिंग बना लेंगे आप लोग भी अकबर के द्वारा किये गए प्रयास औकबर के द्वारा जो किये गए प्रयास हैं तो एक्षेन में बांट कर क्या रख लें तो एक अक्बर के द्वारा पुट-nitik प्रयास किया जाता है और दूसरा जब कूट-nitik प्रयास मुझसे विफलता लगती है अलांकि यसमान्सिक सफलता भी तब वो क्या करता है कि युद्ध निती का सहरा लेता है। तो सबसे पहले पूटनितिक प्रयास के तहत अकबर के द्वारा क्या किया जाता है और किस तरीके से चीजें होती है तो आप ध्यान से देखेंगे उटनितिक प्रयास के द्वारा अकबर के द्वारा सबसे पहले क्या किया जाता है कि 1591 इस भी में इस समय जो दच्छिन भारत के चार राजी प्रमुखरूप से थे दक्षिन बारत के चार राज परमकुरूप से कौन कौन थे तो एक अकबर के सामराज से लगा हुआ राज था जिसको कहते हैं खान देश दूसरा जो था खान देश की सीमा से लगा हुआ था अहमद नगर अहमद नगर की सीमा से लगा हुआ था वीजापूर दक्षिन में और चौथा जो यहाँ पर राज था वो क्या था गोल कुंडा राज था यहाँ पर ध्यान से रखने की जरूरत है अकबर ने 1591 में क्या क्या इन चारो राजियों को एक तरीके से लेटर भेजा और लेटर भेजा कि यह चारो राज जो हैं मुगलों की प्रभुता को स्विकार कर लें यह कहकर उसने चारो राजियों को एक लेटर भेजा या उटनितिक मिशन भेजा यह आप कह सकते हैं अकबर चुकी चाता था कि जिस तरीके से राजपूतों ने उत्तर भारत में यहां पर अप्तूलना कर शकते हैं कि वह चुकी पूरे भारत पर प्रभुता का दावा करता था अकबर की सोच थी कि जिस तरीके से उत्तर भारत में राजपूतों ने अकबर या मुगलों की प्रभुता को स्विकार कर लिया और एक तरीके से सासक बर्ग के अस्तर पर संगर्ष की समाप्ती हो गई ठीक उसी तरीके से टक्कन के राजबी हमारी प्रभुता को स्विकार कर ये लेकिन अकबर ने जो ये भेजा था जो यहां पर भेजा था तो अकबर इसमें केबल खांदेश ने अकबर के जो प्रभुता के दावे था उसका समर्थन किया कि ठीक है हम आपकी बातों को मान लेते हैं आपको अपना प्रमुख मुगलों को हम प्रमुख मान लेते हैं ल उस अहमद नगर के सासक बोहरान जो मुगल दूत उसके यहां गया था उस मुगल दूत के साथ किया था एक तरीके से असिस्टता से पेश आया था जाहिर सी बात है कि यह एक तरीके से मुगल बादसा का अपमान था, अभी जदी मान लिजे कि भारत सरकार का कोई मिशन किसी विदेश में जाता है, और वो मिशन जदी प्रधानमंतरी यानि केंदर सरकार के दोरा निक्ट किया गया और उस मिशन की वहाँ पर अपमान होती है तो वो मिशन का अपमान एक तरीके से भारत सरकार का अपमान होता है तो ठीक उसी तरीके से अहमद नगर का सासक जो बुहरान था उसने नाकेबल प्रभुता को स्विकार किया बलकि उसने उस दूर्ट समंदल से असिस्टता के साथ पेश आया यह अकबर के लिए एक तरीके स बात थी श्यष जो बिजापूर और गोलकूंडा के राज थे इन दोनों राज्यों ने कहा कि प्रभुता का दावा तो नहीं माना कि हम आपके प्रभुता के बल मित्रवत संबंद बना रहेगा आपके साथ मित्रवत संबंद बना रहेगा इसका इन दोनों राजियों ने अस्वासन दिया और इतिहासकार यह भी मानते हैं कि इस दिसा में खांदेश ने भी जदी हामी भरी कि हाँ ठीक है हम आपकी प्रभुता को स्विकारते हैं तो खांदेश के में भी हामी भरने का दो कारण था प है के डर्शे यह जो है सोहामी भर दिया होगा ऐसा कुछ इतिहासकारों का माना जो शत्य भी होगा और दूसरा संबब है कि वही बात कि खांदेश के पास इस तरह की सन्य च्हमता नहीं थी कि वह मुगलों के प्रतिरोध का सहन करे तो संबब ता इसी कारण से खांदेश न तरीके से इस्थिती में क्या करेगा कूटनितिक प्रयास जो है कूटनितिक मिशन अकबर का लगभग और सफल हो गया क्योंकि खांदेश को चोरकर और किसी ने भी अकबर के प्रस्ताब को श्विकार नहीं किया बलकि उसके जो भेजे गये थे सिस्ट मंडल उसके साथ भी जो निजाम था वो असिस्टा से पेश आया था तो अब अकबर की पहली प्रात्मिक्ता होती है कि अहमद नगर के विरुद मुगल शेना का अवियान होता है तो अहमद नगर के विरुद जो मुगल शेना का वियान होता है किस तरीके से होता है और क्या परिस्थितियां होत अब आजाता है सैन्य अभियान पूट नितिक मिशन शमाप्त और अब अकबर कहां चलता है सैन्य अभियान पर और शैन्य अभियान कहां पर होना है तो चुकि अहमद नगर शब से पहले असिस्टता से पेश आया था तो अहमद नगर के विरुद जो है यह अभियान होना था तो अहमद नगर के बुरुज्वय अवियान होना था इससे पहले अहमद नगर की जो राजनितिक दसाती वो क्या थी वो आप ध्यान से समझ लेजिए तो आप समझ लेंगे अहमद नगर की इस्थिती क्या थे बुहरान की मृत्यूं के बाद चार गुट यहां पर सासक का समर्थन करने लगते हैं चार गुटबंदी चरम पर दक्षिन बारत में बहुरान का पुत्र बहादूर था बुहरान का पुत्र बहादूर जो था वो सबसे प्रवलदावेदार था लेकिन बहादूर जो था ये क्या था कि अल्प वयस्क था बहादूर जो था क्या था ये अल्प वयक्स था लेकिन इसी समय क्या होता है कि बहादूर जो अल्प वयक्स था तो इसी समय अहमद नगर की राजनिती में चांद बीवी की इंट्री होती है और चांद बीवी जो है जो अहमद नगर के करीके की सासिका भुरान के संद्रक्षन में बनती है चांद बीवी की एंट्री हो जाती है यानिकि चांद बीवी का प्रवेश हो जाता है इसकी राजनिती और जब चान्द बीवी बहादूर के शन्रक्षक के रूप में सत्ता सभालने लगती है तो वहलकुली वह कूटनितिक प्रतिभागी धनी थी विरांगना थी इसमें कोई दूर है नहीं है तो चान्द बीवी के प्रवेश करने शेक्या होता है कि बहादूर का जो नहीं करता था तो बहादूर के प्रतिद्वंदी गुट और बहादूर के प्रतिद्वंदी गुट का अर्थ हो गया कि वो चांद बीबी का भी प्रतिद्वंदी गुट हो जाएगा क्योंकि चांद बीबी जो है वो कौन है बहादूर की शनरक्षक हैं तो बहादूर के प्र आक्रमन के लिए आमंत्रित किया जाता है यहां पर यह अहमद नगर की राजनितिक दसा है अब आपके मन में यह हो रहा है कि चांद बीबी कौन है रचानक सर्व आपने इसकी इंटरी कैसे कर दी तो चांद बीबी को समझने के लिए हम आपको थोड़ा से स्पेस ले लेते है पीछे के पेज में आपको लिए चलते हैं कि चांद बीबी की इंटरी कैसे होती है और चांद बीबी कौन थी तो आप ध्यान से देख लिए चांद बीबी यह जो चांद बीबी है सबसे पहले तो आप यह समझ लिए चांद बीजी अहमद नगर के शासक का बुहरान की बह यह याद रखेंगे बहिंती और दूसरा यह विजापूर शासक की विधवा थी विजापूर के भूत्पूर्व शासक यानि अभीका नहीं विजापूर के पुर्व शासक विजापूर की पुर्व शासक की विधवा थी पहला बात यह याद रखेंगे विधवा थी और ती कि यहां वहां भी राजनितिक उठापठक चलती रहती दस वर्तों तक सासन किया था और अहमद नगर में जब बुहरान की मृत्यु होती है अपने भाईक की मृत्यु पर वो अपने भतीजे को देखने के लिए अपने भतीजे को देखने के लिए आती है कि क्या श्तिति ये भतीजे को देखने के लिए पने जब यहां पर आती है तो अहमद नगर की जो राजनितिक कंडीशन थी जो गट बंदी थी और बहादुर का bes Hiovoo का दीशन था उसको देखते हुए उसने अहमद नगर में रहने का चांद बीबी और एक तरीके से यहां की सासी का बन गए तो ये हैं चांद बीबी कोई अन्य नहीं इनका रिलेशन रहा है इस तरीके से आपको इसमें शमजना है अब जो चांद बीबी और बहादुर का प्रतिद्वन्दी गुर्था जिसने मुगलों को आकर्मन के लिए आम मुगल शेना का आकर्मन इसी प्रिष्ट भूमी में होता है और मुगल शेना का जो आकर्मन होता है तो जाहिर शिबात है कि अब आकर्मन की जो बागडोर होती है मुगल शेना के आकर्मन की बागडोर जो होती है वह सहजादा मुराद मुगल आकर्मन की जो बागडोर होती है शाहजादा मुराद और अब्दुर रहीम खाने खानान के हाथ में होती है तो कभी-कभी ये सब पीटी में आज आएगा कि अकबर ने दच्छी नभियान का नित्र तो किसे सौपा था तो पहली बार शाहजादा मुराद और अब्दुर रहीम खाने खानान को होता है तो जब ये आकर्मन होता है तो मुगल सेना जो है आंदेश के सहयोग से चुकि इसने मुगलों की प्रभुता को अभी स्विकार कर लिया था तो खानदेश के सहयोग से ये लोग आगे बरते हैं और अहमद नगर पर घेरा डालते हैं लगवक 6 महिने तक घेरा डालने के बावजूद भी क्या होता है कि चांद बीवी के रनकौसल और वीरता से मुगल इसको जीत नहीं पाता है जिसके कारण क्या होता है कि एक बार फिर्शे यहाँ पर क्या होता है कि चांद बीवी की वीरता के कारण मुगल इसको जीत नहीं पाते है यह महिना तक घेरा डालने के बाब जोता है तो दोनों के बीच क्या होता है कि एक समझाता हो जाता है यानि मुगलों के बीच और चांद बीबी के बीच एक समझाता होता है और यह समझाता जो होता है वो 1596 में होता है इस समझाते का नुशार क्या होता है कि बरार जो था वो मुगल को मिल गिया बरार मुगल को मिला ध्यान से समझेंगे बरार मुगल को मिला इस समझोते का नुशार तुसरा अहमद नगर ने मुगलों के प्रभुत को स्विकार कर लिया कि संरक्षिका थी बहादूर को सासक मान लिया इस तरीके से राजबुताना चेतर में होता था कि आप मुगलों की स्विकार कर लिजिये और राजी करते रहिए कि कुसी तरीके से यहां पर अहमद नगर के भी साथ हुआ था कि उन्हों ने बरार दे दिया मुगलों को अहमद अगर ने प्रभुता स्विकार कर लिए और मुगलों ने बहादूर को शासक मान लिया चांद विवियोस की संरक्षिका बन गई यह ध्यान में रखने की जरूरत है अब यहां पर क्या होता है कि दक्कन में जब मुगल इस तरीके से इंट्री मारते हैं तो आप इसको एक मा बरार का एरिया हो जाएगा और इसी बरार यहां होता था इहां पर अहांपर अहमदनगर का करनाटक के छेत्रों में और अहमदनगर महराष्ट का मराछवारा का छेत्र था वहां पर हम देश्क का होता है यह याद रहन के साथ जब ऐसा रिलेशन हो गया तरीके से बरार फर एक तरीके से अहमदनगर और वी government काम करता था और वायावने intensity सास्ठर्स वहाया पारत और छिन के बीच लोप में प्रॉजेन्ट एंटर्नेशनल सीनरियो में कोई भी राज्य बफर नहीं है सभी सवरजीन राज्य में पर राज sz SFistiacalcia और ढ़ा शकति की सरी शेत्र बन जाता है या संगर्ष को कम भी करता है तो जब बरार पहुंच गए मुगल तो बीजापूर के लिए और गुलकुंडा के लिए एक बहुत बड़ी ये चोकन ये होगे दोनों राजे इनको लगने लगा कि जदी बरार में मुगल रहते हैं तो यह बीजापूर और काबित नहीं होगा कि इसी कारण से क्या होता है कि जब और वास्तव में था भी कि जदी बर मुगल यहां पर रहेंगे और जदी आमवाद नगर ने इनकी वर्चा सुता को स्विकार कर लिया है तो अगली बारी बीजापूर और गुलकुंडा की होगी इसमें कोई दो राय नहीं था और यह दोनों सासक राजमंस यहां के जानते भी थे इसी कारण से क्या होता है कि परिस्थिती को ध्यान में रखते हुए अब यहां से आगे की जो प्रक्रिया वरती है वह यहीं होती है कि बरार में मुगल के रुप जाने से यह दोनों राज चौकन होगे और है कि जापूर जोल कूंडा लर रहे थे बीजापूर और घुपनध के समर्थन में यह आ गिया और दोनों ही राजियों ने दोनों मुगलों के विरुद अहमद नगर के समर्थन के लिए अपनी अपनी सेना भेज दी क्योंकि इन दोनों राजियों को लगने लगा था कि दक्कन में जदी मुगल रहे और बरार में खास कर रहे तो अगली बारी विजापूर और गुलकुंडा के विजय की हो सकती है तो अब यहाँ पर क्या हुआ मुगलों के विरुद एक त्रिगूट का निर्मान हो गया यहाँ पर एक त्रिगूट का निर्मान हो गया हलां की जो मुराद और अब्दुर्राहिम खान खाना की सेना थी उसने 1597 में क्या किया था मुगल सेना के द्वारा त्रिगुट सेना को पराजित किया जाता है यानि कि बेजापूर, गोलकुंडा और अहमद नगर की सन्युक्त सेना को मुगल सेना के द्वारा 1597 में पराजित किया जाता है यानि कि यह जो समझाता 1596 में हुआ था यह बहुत अस्थाई नहीं रहा यहाँ पर क्या होता है कि तीनों फिर एक हो जाते हैं त्रिगुट का इंद्रमान 1597 में क्या होता है इस त्रिगुट को मुगलों के द्वारा पराजित कर दिया जाता है और पराजित करने के बाद क्या होता है कि फिर शे मुगलों के द्वार द्वारा अहमद नगर का घेरा डाल दिया जाता है इधर क्या होता है कि आहमद नगर का घेरा ये लोग डालते हैं और चान्द भीवी फिर से एक बार मुगलों के साथ संधी समझाता है करना चाहती है लेकिन आंतरिक दर्बारी गुट बंदी थी उसी दर्बारी गुट जाता है और चांद वी चांय कर दिया जाने के बाद क्या होता है कि अहमद नगर का प्रतिरोध था श्र। क्या होता है कि अहमद नगर पर अहमद नगर के किले पर मुगल का कबजा हो जाता है मुगल कबजा हो जाता है दूसरा क्या किया जाता है कि जो बहादूर राजा होता है जिसको पहले माना गया था तो बहादूर को गिरफतार करके गौालियर भेज दिया गया गौालियर किले में भेज दिया गया, यहां पर गौालियर किले में भेज दिया गया, तीसरा मुगलों ने बालागहाट का छेतर भी जीत लिया, जो बालागहाट का छेतर जीत लिया जाता है, बालागहाट का छेतर जीत लिया, और चौथा अहमद नगर में एक मुगल सेना र जो आप डुपलेक्षी ने निती अपनाए थी आधूनिक भारत में जो शाहायक शेना रख दी जाती थी ढुपलेक्षी ने ये पढ़ीशी अपनाए थी बाद मुसकर वेलेज लेने तो अहमदनगर में मुघल शेना रख दी गई वहां पर डबने मुघल से न रख दी गई इसके बाद क्या होता है यह जो समय है कब pag यह समय एक्जाक्टली सोला सो इसवी का है यह exactly यह जो परिस्ठीतियां है सोला समय में इसके बाद अक्बर के द्वड़ा क्या क्या जाता है कि सोला सो एक उस भी में पूरी तरीके से खांदेश पर अधिकार कर लिया जाता है और इसी बर्ष क्या होता है कि 1601 में खांदेश और इसी खांदेश में असीरगड का किला था असीरगड का किला भी जीत लिया जाता है यह अकबर की अंतिम युद्ध और विजय अकबर का अंतिम अभियान होता है क्योंकि खांदेश का जो सासक था या उसने प्रभुता तो स्विकार कर लेती लेकिन खांदेश के सासक ने क्या क्या था कि जब यह आहमद नगर का वियान हो रहा था तो मुगलों को जो सहायता मिलनी चाहिए वह सहायता उसने नहीं पहुँचाए आप कहेंगे कि अखिर इन्होंने क्यों अधि जब उसने प्रभुता स्विकार कर लिया था खांदेश ने असिरगर्ड का किला वहीं पर था तो फिर खांदेश और असिरगर्ड पर अधिकार करने की क्या जरूरत थी तो एक तो जब अहमद नगर का वियान हुआ था सोला सो में और उसमें तो अहमद नगर अवियान के समय जो खांदेश को सहता करनी चाहिए थी वह सहता नहीं की थी और दूसरा इसका कारण यह था कि इस समय दच्छिन का जो अवियान का मुख्य ब वह बन चुके थे सहजादा दानियाल सहजादा दानियाल जो है वह अवियान का मुख्य सेनापती बन चुका था तो जब सहजादा दानियाल जा रहा था मुख्य सेनापती के रूप में खांदेश से होते हुए अहमद नगर तो खांदेश के सासक ने सहजादा दानियाल का स्वागत नहीं किया था जायर सी बात है कि जो शेना का प्रमुक होके जा रहा है आप उसकी स्वागत सतकार नहीं करेंगे तो जायर सी बात है कि वो एक मुगल बादसाह का अपमान था तो इसको भूला नहीं था और अकबर को यह लग गया था कि दच्छिन बारत पर अब आवश्यक है तो खांदेश और असीरगर्ड की जो विजय है वो इसी का अंग था तीन पॉइंट सबसे पहला कि जो अहमद नगर का एरिया पर प्रभाब जबाने के लिए खांदेश और शामरिक महतपूर्ण के असीरगर्ड के किले को जीतना आवश्यक था यह ध्यान में उगल शिनापती बने थे दच्छी नभियान के पहले कौन थे तो शहजादा बुराद और अब अब शाजादा दानियाल बनाए गये हैं और जब शाजादा दानियाल जा रहे थे तो उसका यथिस्ट सम्मान नहीं किया था तो इसके कारण क्या होता है कि यह असीरगर्ड और खांधेस चयएered तो यहां तक आप आप देख रहे हैं कि नए शोला सोकी संधी है और सोलाश एक संदे में खांधेस और असीरगर्ड यहां तक अकबर एक निरनायग स्धिति मा चुका है और शाजादा नयाल यहां के एक सेना पति निक्त किये जाचुके हैं लेकिन इस्थिती बदल जाती है अहमद नगर में इस्थिती में परिवर्तन यानि सेना तो जरूर रख दी थी यहां पर इस्थिती में परिवर्तन और इसके बाद अहमद नगर में इस्थिती में क्या परिवर्तन होता है और उसके बाद क्या होता है वह आपको ध्यान से समझने की जरूरत है तो अहमद नगर में क्या होता है कि अहमद नगर के सरदारों के खासकर जो अहमद नगर में सरदार का कई गुठा सरदारों के एक समून ने क्या क्या मुर्तजा मुर्तजा नजाम साह को अहमद नगर का सासक घोसित कर दिया क्यों घोसित के आपको लगया कि ये बीच में कोन आ गया भाई आपने देखा था इससे पहले कि चांद बीवी की हत्या हो चुकी है जो बहादूर के संरक्षिका के रूप में सासन कर रही थी और बहादूर को गिरफतार करके गौालियर भेज दिया गया है तो अहमद नगर में तो कोई सासक है नहीं और अहमद नगर में मुगल से ना है तो बिना सासक का अहमद नगर था और मुगलों की प्रभुता को स्विकार कर लिया था तो इसलिए आहमद नगर के जो अमीरों का एक गुड़ था उसने मुर्तजा निजाम साथ को आहमद नगर का सासक घोसित कर दिया अहमद नगर का साह सक घोशित कर दिया और जब मुर्तज्वा निजाम साह को अहमद नगर का साह सक घोशित कर दिया जाता है तो सहिजादा दानियाल जब यहाँ पर पहुँछते हैं तो निजाम साह के साथ क्या होता है कि एक समझाता कर लिया जाता है किसके दुआरा तो समझाता करता है दानियाल पहुचते ही मुर्तजा निजाम साह के साथ समझाता कर लेता है तो निजाम सा के साथ जो दानियाल समझोता करता है उसमें क्या-क्या सामिल है तो सबसे पहले पहले बी मुगलों की द्वरा जीता गया था अहमद नगर बाला घाट और तेलंगाना का अधिकान से हिस्सा मुगलों को मिला तेलांगाना का अधिकांच हिस्सा मुगल को और कुछ मुर्तजा को, अधिकांच भाग पर मुगल नियंत्रन, अधिकांच भाग पर मुगल का नियंत्रन और सेश पर नियंत्रन और सेश पर मुर्तजा का नियंत्रन रहा, सेश पर मुर्तजा का नियंत्रन कर दिया, यानि उसके मुर्तजा का अधिकार मान लिया पहला दूसरा जो इस संधी समझोता में सामिल था वह यह था जो सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट था वो दूसरा पॉइंट यह था कि मुर्तजा को सासक इस सर्थ पर कानियाल ने स्विकार किया था मुर्तुजा को इस सर्थ पर सासक स्विकार किया कि वह मुगलों का वफादार बना रहेगा और कभी विद्रोह नहीं करेगा और कभी मुगलों के खिलाफ विद्रोह नहीं करेगा इस सर्थ पर सहजादा दानियाल ने मुर्तजा के साथ एक समझाता कर लिया अब यहां पर आप देख लें कि यह जो समझाता है यह भी लगबग 1602 के आसपास का समझाता है जब दानियाल के द्वारा यह समझाता किया जाता है तो इस समय तक कुल मिला कर आप देखेंगे कि 1602 तक की जो इस्थिति है यह मुगलों के पास बहुत ठोष उपलवदी थी अकवर के समय तक क्या ठोष उपलवदी है तो आप देख रहे हैं कि एक तरीके से अहमद नगर का दिकांस भाग बाला घाट और तेलांगना का दिकांस भाग मुगलों के अधिन आ चुका है कुछी ही छित्रों पर मुर्तजा का नियंत्रन है दूसरा मुर्तजा को भी इस सर्थ पर सासक स्विकार किया गया कि वह मुगलों का बफादार बना रहेगा और मुगल के खिलाक कभी विद्रो नहीं करेगा ये मुर्तजा ने स्विकार कर लिया था और इससे पहले आपने देखा है कि 1601 में अकवर के द्वारा हांदेश पर भी अधिकार कर लिया गया था तो इस समय तक जो है एक ठोस उपलवदी तक मुगल पहुँच चुके थे लेकिन यह ठोस उपलवदी के बावजूद भी क्या था कि मुगल अपनी स्थिती को सुद्रिद नहीं कर पा रहे थे यानि कि इस ठोस उपलवदी के बावजूद भ थोशोपलवदी मुगलों को मिल चुकी है ये मैंने आपको बता दिया है लेकिन इस थोशोपलवदी के मुगल अपनी स्थिती को सुद्रिद नहीं कर पा रहे ते इसका प्रमुक कारण था बीजापूर के सासक की नीती वीजापूर के प्राशक की नीति और यह अकबर भी जानता था तो तो सबसे क्या था कि जो स्थोस उपलबदी के बावजुद भी दक्कन में मुगल अपनी स्थिती को सुद्रिड नहीं कर पा रहे थे इसका रिजन था वीजापूर के सासक की नीति और अकबर भी इस बात को जानता था कि दच्छिन भारत में सांती की अस्थापना सब कुछ निर्वर करता है सांती की अस्थापना निर्वर करती है वीजापूर का जो सासक है उसकी नीती पर सरजदी बीजापूर मुगलों के साथ सहयोग करेगा इसका अरतिय ही है यदि बीजापूर मुगलों के साथ सहयोग करेगा तो दक्कन में सांती हो सकती है और जदी वह कुटनिती करना शुरू किया यानि अहमद नगर को फिर्शे भरकाना शुरू किय गुलकुंडा के साथ सक्ति संगर शिरना शुरू किया तो फिर क्या होगा कि दक्कन में सांति की अस्थापना नहीं हो पाएगी यह अकबर जानता था इसी चीज को ध्यान में रखते हुए अकबर के द्वरा क्या क्या जाता है वीजापूर के सासक को एक संदेश भेजा जाता है संदेश किसका बेजा दिया जाता है संदेश भेजा जाता है कि एक तरीके से संदेश में यह रहता है कि भेजा जाता है और संदेश में यह रहता है उसको आश्वस्त करता है कि वह उसके राज्य पर कबजा नहीं करेगा आश्वस्त करता है करता है कि उसका राज्य बना रहेगा अस्वस्त करता है उसका राज्य बना रहेगा केबल मुगल प्रभुता को स्विकार कर ले ये अकबर ने एक संदेश भेजा विजापूर के सासक को मूल उद्येश यही था अकबर भी दक्षिन बारत में एक ठोश उपलब राप्त कर चुका था और वह चाहता था कि अब दक्कन में कुछ शांती विवस्ता अस्थापित हो जाए वह यह चाहता है इसलिए उसने अकबर के प्रस्ताब पर क्या करता है कि हामी भर देता है हामी भर देता है यानि अकबर के प्रस्ताब को स्विकार कर लेता है और शंबब है कि अकबर के प्रस्ताब को इसलिए स्विकार कर लिया होगा इसने ऐसा कूटनितिक सोच आप कह सकते हैं क्योंकि जदी आप एक त कि यहाँ पर जो है वो कौन सा राज्य है बिजापूर का राज्य है करनाटक और उत्री माहार बाराश्ट्र चुका मंगलों के प्रभुत मं आ चुका अहमद नगर का जो सहक मुर्तजा निजाम सह था उसने भी यह स्विकार कर लिया था कि मुगलों के बिरुद्ध नहीं जाएगा कभी उसके खिलाब बगावत नहीं करेगा तो जाहिर शीब आता है कि जदे बीजापूर अभी चाहता भी कि मुर्दजा निजाम साक को मुगलों के खिलाब भरकाया जाए तो यह संबब नहीं था क्योंकि दानियाल वहीं बैठा हुआ था और तुरुष्णे संधी समझाता कर ले थे कि इस तरीके से आपको काम करना है तो उस दवाब उत में आकर शैद बिजापूर के सासक के ने मान लिया होगा यह हामी भर देता और इस हमीं को एक ठोस अंजाम देने के प्रयास से इस हमी को ठोस आधार देने का भी प्रयास किया इस हामी को ठोस आधार देने का प्रयास किया जाता है और ठोस आधार देने का क्या प्रयास किया जाता है कि आदिल साह के द्वारा अपनी बेटी का विवाह दानियाल के साथ कर दिया जाता है आदिल साह की पुत्री का विवाह दानियाल के साथ कर दिया जाता है दानियाल के साथ कर दिया जाता है यानि कि एक तरीके से आप यह कह सकते हैं यहां भी अकबर्न एक तरीके से जिस तरीके से राजबुतों के साथ उसने निती में बैवाहिक संबंदों को एक आधार दिया था ठीक उसी तरीके से डक्कन में भी यह कोशिस की गए कि सांती अस्थापना म बैवाहिक निती को बढ़ावा दिया गया तो सहाजादा दानियाल के साथ क्या होता है कि इसकी पुत्री का विवाह कर दिया जाता है और दक्कन में मुगल कुछ और ठोस उपलवदी धारन करते और यह बैवाहिक जो निती है वह कुछ ठोस आधार धारन करता करता तब तक क् पर दानियाल की मृत्यों हो जाती है और दानियाल की जो मृत्यों होती है अधिक सराब खोरी के कारण दानियाल के मृत्यों हो जाती है और जब दानियाल के मृत्यों हो जाती है तो यह जो वैवाहिक नीती की सुरुआत हुई थी यहीं पर शमाप्त हो जाती है यहीं पर क्या होता है समाप्त हो जाती है इदार दानियाल की मृत्ति होती है और उधर उत्तर में क्या होता है कि उत्तर में जहांगिर का एक तरीके से बगावत होता है जहांगिर का बगावत होता है विद्रो कर बैठते हैं और जब विद्रो कर बैठते हैं अकबर को क्या होता है इसी परिस्तिती में उत्तर से दक्षिन वापस दक्षिन से उत्तर वापस आजाना परता है तो परिस्तिती अभी क्या है यह ध्यान में रखने की जरूरत है कि आप जब जहांगिर को आप परहेंगे तो last stage की जाती है वयवाहिक संबंधों को बढ़ावार देने का प्रयास किया जाता है क्योंकि सरावपोरी के कारण क्या होता है दानियाल के मृत्ति हो जाती है तो बीजापूर के साथ मुगलों के संबंद कोई ठोस आधार पर नहीं जाता है वही इस्तिति में रहा जाता है दूसरा क्या होता है कि उत्तर भारत में अकबर को आवस्चक लोटना परता है और चेंज होने लगती है तो इसी प्रिष्ट भूमी में जहांगीर बादसाह बनेंगे और फिर उनको दक्कन की निति क्रियानवित करनी है तो इसी प्रिष्ट भूमी में जहांगीर के दक्कन की निति को शमझा जा सकता है तो अब आप चलिए जहांगीर की दक्कन की पॉलिशे जहागीर की दकन की नेती जहागीर की दकन की नेती को समझने के पहले सबसे पहले क्या है कि आपिया समझ लिजे कि अहमद नगर की क्या इस्तिती थी इस समय अहमदनगर की इस्थिति और अहमदनगर की इस्थिति से समझेंगे तो आप यहाँ पर समझेंगे अहमदनगर में क्या था कि इस समय मलिक अंबर का उदाय हो चुका था मलिक अंबर का उदाय हो चुका था अहमद नगर में तो सबसे पहले आपके मन में यही होगा कि यह मलिक अंबर कौन था कहां से आया किस तरीके से और क्या इसका रोल प्ले किया इसने यानि कि जहांगीर से लेके साजहां तक अहमद नगर की राजनिती के सरवो शरवा जो रहते हैं मलिक अंबर के हाथों में रहता है और बुगलों को काफी परिशान ये करता है तो सबसे पहले मलिक अंबर कौँ था इस बात को आप जान लेजे तो मलिक अंबर जो था यह इतोपिया का एक हबसी सरदार था सबसे पहला पॉइंट तो यह याद रहेंगे मलिक अंबर के बारे में दूसरा इसको क्या क्या था इसके माबाप जो थे काफी गरीब थे इसके गरीब माबाप ने बगदाद में इसे बेच दिया था बगदाद में बगदाद में बेच दिया था जो दास प्रथा होती थी क्रै विक्रै की उसके थाथ इसको क्या गया था बगदाद में बेच दिया गया था और यहां से बगदाद से एक ब्यापारी के द्वारा खरीद कर या दक्षिन भारत लाया गया था ब्यापारी के द्व द्वारा खरीद कर दक्षिन भारत लाया गया था और फिर क्या होता है कि अहमद नगर के अहमद नगर में इसका क्या होता है कि जो मुर्तजा निजाम सा था मुर्तजा निजाम सा के सरदार था जिसका नाम था चंगेज खां मंगोल सासक नहीं है यह मुर्टजा निजाम शा का सरदार है चंगेज खां इसकी सेबा में इसकी उन्नती होती गए यह ध्यान में रखने की जरूरत है आगे चल कर यह क्या होता है कि जो मलिक अंबर है यह अहमद नगर की राजनिती में सरवो सरवा रोल प्ले करना शुरू करता है तो पहले जब आप इसको आप जान रहे हैं तो पहले इसी को आप समझ रहेजिए तो फिर क्या होता है कि जब मुर्टजा निजाम साह की मृत्य हो जाती है और आपर नगर की राजनिती में यह बड़ा रोल प्ले करने लगता है तो अहमद नगर के पतन के बाद क्या होता है कि निजाम साही बंस के एक सहजादे को ढूंड कर यह यहां का सासक बना देता है निजाम साही यहांनि मुर्तजा निजाम साह के मुर्क्तियों के बाद उसी निजाम साही वंस के ब्यक्ति को धूंड कर सासक बनाता है ब्यक्ति को धूंड कर सासक बनाया और खुद उसका पेशबा बन जाता है और खुद यानि उस सासक का पेशबा बन गया प्रशासन का सरवो सरवा खुद पेशबा बन गया कौन मलिकमबर और पेशबा बनने के बाद क्या करता है ये और इसमें जो इसने सासक बनाया था निजामसाही सासक को इसमें बीजापूर के सासक ने मूख समर्थन परदान किया था बीजापूर का सासक जो आदिल सा था बीजापूर का सासक का शमर् था कि बीजापूर के सासक ने जो शाजादा दानियाल के साथ जो अहमद नगर की संदी समझाता हुई थी और अकबर ने उसके बाद जो बीजापूर के पास सुबर्जिनिटी मान लेने का एक शंदेश बेजा था और बीजापूर ने जो मान लिया था उसका कारण यह भी थ कि उस समय दानियाल वहां पर था मुगल सेना अहमदनगर में थी अहमदनगर का सासा कि मुर्टजा निजाम सा मुगलों के प्रभुता को श्विकार कर चुका था और उसने यह भी वचन दे रखा था कि वह मुगलों के खिलाब कभी बिद्रो नहीं करेगा और जैसे ही मुगल ही यहां से अनुपस्थित हुए क्योंकि बीजापूर जानता था कि एक न एक दिन उसकी बिलाय होनी है तो वो जानता था कि मुगल ना रहे उसके लिए बेहतर है जैसे ही यहां से मुगल अनुपस्थित हुए दानियाल के मृत्यों के बाद एक भैक्यूम राजनिती की बनती है क्योंकि अकबर को दच्छिन से उत्तर भागना परता है उत्तर के परिस्थितियों के कारण तो एक दो चार पांच साथ सालों के लिए जो सुन्य की राजनिती की स्थिति उत्पन होती है फिर से आप देखे बीजापूर अपनी पॉलिशी को बदलता है और निजाम साही बंस के सासक जिसको मलिकमबर ने फिर से निजाम के गद्धी पर बैठाया था उसको समर्थन भी प्रदान करता है यानि यहां पर आकर इसकी निटी बदल चुकी है यह ध्यान में रखने की जरूरत है इसके बाद क्या करता है मलिकमबर के द्वरा जो है मराठा सरदारों का दल त्यार किया जाता है मराठा सरदारों का दल त्यार मैंने पहले भी जब प्रियोजक तक तक आपको शुरुवात की थी लेक्चर की दूसमें बठाया था कि दक्कन की राजनिती में मराठों की भूमिका काफी बहते जा रहे थी तो मराठों का दल तयार किया था और आगे चलकर दच्छिन भारत में मलिकंबर के द्वारा प्रशासन में भी काफी सुधार किया गया था आगे चलकर दच्छिन भारत में मलिकंबर के द्वारा प्रशासन में सुधार किया गया था तो प्रशासन में काफी सुधार किया गया था इसने दच्छिन भारत में इसको टोड तोडर्मल बंदोवस्त का जनक कहा जाता है इसे उत्तर भारत में जो तोडर्मल बंदोवस्त भुराज़ा सशुधार की प्रनाली अकबर ने लागू की थी वह दचिन भारत में इसने लागू किया था अपने पेशवा के पद पर रहते हुए और फिर इसने अहमद नगर रा मलिको समात्य कर दिया तरीके साब यह कह सकते हैं कि मली अंबर के द्वारा राजी की संृति सक्ति को आर्थिक सक्ति से जोरने का भी प्रयास किया गया ङ Fellows has cents को कामیयाब हो पाएगी और मश्बूति और इसकी मश्बूति सॉन एक ने परियास किया जाता है आ यह जो था मलि कंबर के उपर आपके पास information जा जो मैंने आपको बता दिया और जहांगीर के समय में ये घटना है सब कुछ अकबर के मृत्यूं के बाद किये है जब जहांगीर अब दक्षिन भारत में जाएगा तो मलिक अंबर का उसको सामना करना परेगा और मलिक अंबर क्या क्या निती अपनाता है किस तरीके से वह काम करता है कैसी परिस्थितियां बनती है इस सब पर हम आपसे चर्चा करेंगे अगले लेक्चर में तब तक आप इस लेक्चर को देखिए सुनिए सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए इस वीडियो को मैं उम का थी तो कई बार पूछेगा मली कंबर कहां की सासी का थी मली कंबर पर स्टेटमेंट करके सकता है दचिन वारत में टोडर्मल बंदोवस्त का जनक कौन था यह आप से पूछा जा सकता है मुगलों के जो दचिन अभियान के जो शेनापती रहें उसके बारे में तो सबसे पहले कौन थे तो आपने देखा है कि जो मुराद और अब्दार्रोहिम खान खाना थे वे फिर शाजादा दानियाल बनाए गए और फिर अकबर की दचिन की निती का क्या उदेशता किस तरीके से आगे बढ़ते हैं क्या क्या प्रक्रिया हुई पूरी प्रक्रिया मैंने आपको डिटेल से बताया है अगले लेक्चर में मली कंबर के बारे में तो आपने जान लिया है अगले लिक्चर में हम आपको जहांगीर और शाजहां दोनों की जो दक्कन की नीती है किस तरीके से आगे बढ़ती है उस पर आपको लिए चलेंगे तब तक आप इस वीडियो को देखिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और जदी आप यापके मित्रों में से कोई जीएस का सब्सक्रिप्शन लेना चाहता है तो प्लस कोर्स का जो सब्सक्रिप्शन है वो 12 मंत के सब्सक्रिप्शन का जो सब्सक्रिप में प्राप्त होगा और यदि आप 24 मंत का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो 24 मंत के प्लस कोर्स का सब्सक्रिप्शन 72,000 का है यहां जदी आप मेरा रिफरल कोड शंकर वैटी प्रियोग करेंगे तो इंस्टेंट 10% डिसकॉंट पाएंगे तब 24 मंत का जो सब्सक्रिप्शन है आपको 64,800 में प्राप्त हो जाएगा और जीएस का जो दूसरा सब्सक्रिप्शन है उसको हम लोग कहते हैं ИКОНИК सब्सक्रिफ्चन है तो आप埃कोंिक सब्सक्रिफ्चन भी ले सकते हैं और ИКОНिक सब्सक्रिफ्चन के 12 मत का जो सब्सक्रिफ्चन फेश है ये 69,500 का है और यहां पर भी ज़rad the referral code शंकर yourT पर्योक करेंगे तो आप 10% discount पाएंगे तब 12 मंत का Iconic Subscription आटको 62,550 में प्राप्त हो जाएगा और जदी आप 24 मंत का Iconic Subscription लेना चाहते हैं तो 24 मंत का Iconic Subscription एक लाख शाथ हजार का है और यहाँ पर भी जदी आप मेरा Referral Code शंकर वाईटी प्रयोग करेंगे तो आप 10% Instant Discount पाएंगे तब 24 मंत का Iconic Subscription आपको 93,300 में प्राप्त हो जाएगा Iconic Subscription में आपको क्या-क्या मिलता है सबसे पर इसमें आपको Live Class मिलता है Test Series मिलता है, Unlimited Practice मिलता है, Structure Scheduled मिलता है Personal Coach, Daily Means Question-Answer Rating, Study Planner और Personal Feedback का धार पर आपकी तयारी कराए जाती है इसमें जो Personal Coach और Daily Question-Answer Means का कराया जाता है ये Iconic Subscription की सबसे मूल विसेशता है तो कि जब आप UPSC जैसे प्रतिस्टित सिवा की तयारी करते हैं जो देश का सबसे Tough Competition माना जाता है तो यहाँ पर आपको क्या करना होता है आपके लिखे हुए content को चेक करें आपके मजबूत पक्ष के आपके कमजोर पक्ष को तरफ आपका ध्यान खीचे और आपकी सफलता को सिनिस्चित करें एक ऐसा प्रशिक्षक मार्क दर्सक आपको आइकॉनिक सब्सक्रिप्षन में मिलता है और फिर आप ओप्षनल पेपर का भी अलग से सब्सक्रिप्षन ले सकते हैं तो ओप्षनल पेपर के 12 मंत का जो सब्सक्रिप्षन फिस है यह 27,500 का है और यहाँ पर भी जदी आप मेरा रेफरल कोड शंकर वाइटी प्रियोग करेंगे ता आप 10% डिसकांट पाएंगे तब 12 मंत का जो सब्सक्रिप्षन है यह आपको 24,750 में प्राफ्ट हो जाएगा और जैसे कि मैंने पहले भी लेक्चर के शुरू में बताया था कि मैं आने कैडमी के यूट्यूब चैनल पर जोग्रफी ऑप्षनल पेपर पराना शुरू किया हूँ अभी इसके तीन लेक्चर हुए है जो टाइमिंग है 2 पीम में है 2 पीम में है आज भी इसकी क्लास होगी 2 पीम में आप सभी लोग मैं टेलिग्राम लिंक पर सेयर कर देता हूँ क्लास लिंक आप वहां से देख सकते हैं और लाइव क्लास में आए तो आपके मन में जो भी डॉट होगा वह भी आप क्लियर कर सकते हैं तो टू पीम में आज आप हमसे जूर शक्ते हैं लाइव सेशन में जोग्रफी के ऑप्षनल पेपर में तब तक इस वीडियो को सभी लाइक करें सेर करें सश्क्राइब करें ताकि अधिकसादिक लोग इसका benefit प्राप्ट करें और आपकी जो डिमांड ए cop करें मुझे लीक ताकि मुझे पता चले को यह उसको कर पाता हूँ या नहीं आपके घर के से Сп काम करता है तो वो जरूर कीजिएगा और अगले वीडियो में हम आपके लिए धक्कन पर जो जहांगीर और साजां के समय की जो नीती है जो घटना करम है उसके बारे में डिटेल से इसी तरीके से कॉंसेप्ट का मिस्रन लेके आएंगे तब तक इस वीडियो को सभी लोग देखे लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद है सभी को